आपने मार यह वीडियो बड़ी है लागी हो तो लाइक करियो शेयर करियो और हाँ कमेंट करकर जरूर बताइए कि किसी लागी कोई गलती शलती हो यह तो माफ करियो जाय है हिंदु जाप अंग्रेज जी के ए बी सी दिलिप जो गई तो उसका नेतर तो बॉन कर रहे हैं यह बात समझ मागी तो खेल खेल लोना है देखो बताओ बताओ शावास सीरीज गंदर शेद गुणा होती होंगी स्केर सुन जादिया पाई न पाई सुन जादि के बच का देखो यह बटे टू एम तर तो चलती है साउट टू नोर्स और बाहर हो जाती है नोर्ट टू साउथ पूरा एक क्लोज लूप बनाती है यह इसकी डिरेक्शन है ऐसे ही हो साइन्स के पाड़क के साथ के समझे है कि उसके समझ में तो सारी बात आ जाएगी आसर बता रहे है बोड़ा आसान लग रहे है लेकिन जब वो खुद लिख कर देंगा उससे में बोल जाएगा और वो कभ याद होगी जब इनको हम तीन तीन चार चार बर लिख कर साइन्सिल दिमाग में कठ जाएगी ना फिर तो कभी भी कुछ भी पूछ लो मेगनेटिक फलक्स हेज लो डेजिस्टेंस एंड कैपिस्टल की एक डाहिए ठीक है हेलो स्टूडेंट्स हावार्यू कैसे आप सभी आज का हमारा जो काम है हूँ है सन दो अजार बारा फिजिक्स पेपर याना बोड एक एक नंबर के परसंग करेंगा तो पहला पर्षण ह्याक है मारा अमारा Stück पावर डेसी पेपटी एंडदे मोरी इंड़क्तिव सर्कीट इस ते चॉर Uオसं राख एक क्यो पर निशान लगाना है तो इंडडे क्योंडक्तिव तैंक उत्सेठीट पढ़क हैं और प्यूर इंडुक्टिव का मतलब अकेला एक ही होगा, प्यूर मींज अनली वन होगा, तो यह फार्मूल बताना हमने, तो यह पावर का फार्मूल होगा, पी इक्वल टू वी आई कोस फाई, और यह लो गया, यह सी सोर्स है, तो वी और आई के बीच के अंदर, इंडुक है जो प्यूर इंडॉक्टर हो, थिप यह लिएक प्यूरे शिए के बीच संमय, जैंड्य क्विए होता है, जा गाता है, वे ओर आई के बीच में एंडुक्व से इंड्य का रिख सकत आए, तो अग्त बीर का और रहे लुक्विए होता है, 9 प्यूरे बीच वेंद़रों, यहां से हम उठाएंगे और एक चाबी और भी दूँगा मैं यहां पर कि इन में से किसी के अंदर करंट आगे होता है वोल्टेज पीछे होती है कि इसमें कौन आगे कोड पीछे है उसके लिए भी एक चाबी लेकर आए हूं आपके लिए वह चाबी भी देंगे तो फिलालीस परसन को कर देते हैं पहले तो अब देखो वी और आई के बीच में इंगल कितना है 90 डिगरी तो पी इस इक्वल टू वी आई कोस 90 और कोस 90 होती है जीरो तो पावर कितने है जाएगी जीरो तो इन में देखो हमारे कहीं जीरो दे रखे है तो उस पर निशान लगाएंगे यह हो गया ठीक है यह तो थी यह एक परसन हो गया अब कई पर परसन आता है कि इन के अंदर जो है वो कौन आगी कौन पीछे होते है वो हम देखेंगे वो परसन को उसके चाबी है मैंने बहुत ही काफी सर्च करके उस चाबी को बनाया है तो डियर स्टुडेंट्स यह वो चाबी जो पर्मनेंट हमारी याद होने वाली है इस से सब मदित कितने परसन आओ एक एक नंबर को उनको सब कमसूल कर हैं तो हमारा प्योड हो गए, कि यह और प्योड स्टुडेंट्स हम we let the second about this क्योंकि यह तिनों परसन एक जैसे कंफ्यूज करने वाड़े हैं उनको दूर करने के लिए चाबी की बनाई गई है तो यह चाबी किया देखो चाबी को समझो एक बार यह चाबी अमने अंगरेज जी का अक्सर पूरी वो लिख दिया है अलफाबैट ए बी सी डी ए बी सी डी अब देखो इसका अंदर तीन अक्सरों को मैंने रेड कलर से किया है सी आई एल इन तिनों को मैंने नीचे लिख लिया है यहां पर सी का मतलब है कैपेस्टर और एल का मतलब है इंड़क्टर ठीक है और बीच माई का मतलब क्या है करन्ट अब डियर स्टुडेंस समझो तो यहां पर आए तो देखो करन्ट हम से आगये है न भाई करंट हमसे आगया है इसका मतलब करनट अमारा नेतर तो यहुशाrió है अंता डूबल कर रहे है Khum jaką डorage अजंत दोर तो पहले इसको इतने कोई समझ लो कि इन कैपेस्टर्र करन्ट लिड्स हमारे जो हमारे आगज मैं इस बात को ऐसे लिखा है कैपेस्टर के अंतर करंट लीड इसलिए दखो मुस्कुरा रहा है और वोल्टेज लेज बिहाइंड लेज बिहाइंड का मतलों वोल्टेज पिछे रही है अब इनको समझाऊंगा मैं डाइग्राम में पहले यह वाला हिसाब को याद हो गया आज़क है ना कि जैसे मालो मेरा आथ के साथ देखो कि जैसे हम यूँँ चल लही हूँ lawn है ठीक है और यू जो चल रहेंनो तो ऐसे इसकंदर से वेव निकलती वीजारी हूँ जब आजा वापिस, हम हम यां से याँ जा रहे है, माल बढ़ो एक आदमी याँ पर आप जा पर लुट है, alors एक यहाँ पर खड़हे हैं, तो वह याँ आपर खड़ है, बटाओ थे, दिशनी दिबास से कि नहीं में देखा हूँ, हम यहाँ पर एक आदमी हमारे आगे खड़ा है, हम जा रही हूँ, तो हमारे नेतर तव कर रहे हैं, वह आप को लीड कर रहे हैं, अच्छा जी, और जो आदमी यहाँ है, तीसर आदमी, वह हम से पिछे हैं, तो उसका नेतर कॉन कर रहे उसका नतर्तप हुं कर रहे हैं यह बात समझ मांगी तो बढ़े तीन सिच्वेशन हैं यह जो लिए यह जरी से दो आखे तो में क्या लिख़ो फ्टि यह सकता हुं? शरुक्त्स हां अ बत गई औरhst लिखो धेऊ एक वाला है एक वारेभी जोड़ना पिछे पिछे यह एक वाला दो वाले से पिछे और दो वाला एक वाले से लीड भीना समधर आज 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 से चल रही हूं यह हमसे पिछे था हमसे मतलब इस वाली लाइन से तो यह ओग्याजी देखो तीन वाला अगर हम यूँ देखे यूं तो पिछे और एक वाला इससे आगे सिद्धी बात समझ मागी होगी इतने तम श्याने बाले को इब आजाओ देखो परसन मा जाओ के पेस् अब चलो परली तरफ इंड़क्टर के अंदर देखो अब हम इंड़क्टर पर चलेगे तो देखो करण्ट हम सब्सक्राइब अब हम से पिछ नस प्राइब करें जो है वो पिछे यही बात मैं लिखे इंड़क्टर के अंदर करण्ट लेज लेज का मतन है करण्ट पिछे इसलिए इसको फेस देखो कैसा हो गया और वॉल्टेज इससरे आगे तो वॉल्टेज इसको मुश्क्रा रही है तो पिछ आग करंट पिछे यह देख़े हो गया कितना पाई भाई टू से करंट पिछे हो गया अब वोल्टेज आगे होगी अब इस पर्शन को देख लो यह दिमाग में तस्वीर बना लो और लोको वोल्टेज लीड कर रहे हैं इससे अपना आथ को अमेशा ऐसे चला है अगर दखो यू यह हमारे आगा आगे चल रहे हम यह आपे है वो यह आपे है तो लीड कर रहे है हम यह आपे वो पिछे है तो वो यह आम से पिछे है दो हम इसको लीड कर रहे है ठीक है इस तीर कर निशान का मतलब है लीड और इस तीर कर निशान का मतलब है पिछे होना ठीक है इसके अंदर कोई आगे पिछे नहीं, सब साथ चलते रहते हैं, VB और IV, इसलिए इनके बीच में एंगल कितना है, 5 is equal to 0 degree, इसके अंदर कितना है, 5 is equal to 5 by 2 degree, इसके अंदर भी कितना है, 5 is equal to 5 by 2 degree, तो डियर स्टुडेंट्स, आप इस चाप भी को याद रखो, यह समाझ में अब जब आएगी जब आप यह वाला तक्कर रखोगे, कि हम किसी सरकल कंदर गूम रहे हैं, जो हमसे अगे वाला है, उसी डिरेक्शन में चल रहा है, तो हमसे अगे ही हो अमारे नेतरतव कर रहा है, जो हमसे पिछे हो हमसे लेज भी आइंड है, ठीक, तीरकन निसान के इस सावसे मन बता दिये, तो यह चाबी को आप याद रखो कि कैसे, ABCD लिखो, उसमें CIL को याद रखो, करंट हमसे अगे है, इन कैपेस्टर, करंट लीड्स, अस, अस का बनो, वोल्टेज समझ लो, इन इंडक्टर, करंट पिछे है, कौन आगे है, वोल्टेज आगे, कर ठीक है, इसका स्क्रीन सोट ले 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 यह चाबी सदा के लिए बना दी है, दिया स्टुडेंट्स, हमारा 30 परसन है, गायरो मेगनिटिक रेश्यो, 4N एलेक्रोन इस, पहली बार आपड रहो, गायरो मेगनिटिक रेश्यो क्या होता है, तो इसको, इसको सही उत्तर ह और ले रहेरो जायरो मेगनिटिक रेश्यो, इसको सही बार है, वह यह बिस्यो, डेक्रा, तो इसको, कैसे है ईए 2 एम, इसको देखो, कि साइन्स कहते है कि न्यूक्लियस के बार, ओर और लेक्रों चेकर लगा रहे है, तो जो सही है, आपन गोम रहे है, तो इसको प्रश अ अब देखो आर रेडियस हो गया और इलेक्ट्रोन का मास M है वी वेलोस्टी से चल रहे है इसमें चक्कर लगा रहे है इसका जो जो इस सर्कुलर जो ओर्बिट दिखाए दे रहा है इसका एरिया कितना है ए वह होगा पाई आर्स के बराबर और जो इसमें चलेगा तो करंट बनेगा उसको हम आई नाम के अक्सर लिखेंगे तो मैगनेटिक मोवेंट के डिया स्टुडेंट दो फार्मूलें होते हैं एक तो होता है एन आई ए लेकिन या तो एक और बीट है थाम एन के जिए एक रख देते हैं बटे एंगुदर मोवेंटम का फार्मूल होता है एम अब देखो यह वह तो है एक तो यह तो नीचे चले जाएगा एरिया एरिया होगा पाय और स्केर नीचे होगे हमारे पास एम वी और आ यहां तक वह तकलिफ अब देखो जो उत्तर उनमें वी नहीं एस टी गवगाओ यहां से तो यहां से कोई लेक्टरों चले और यहां और जो आपपिस आ जाए तो समय का फार्मूला कितना होगा समय बराबर दूरी बटेचाल यहां पर दूरी का रोल कौन करेगा टू पाई र सर्कल की जो प्रिद्ध होते हे चर्कांफरेंच होते उसको बोलते टू पाई आर और पूरा एक चक्कर लगादे तो बड़ा टी तो इसको भी यहां से बगाओ, यहां में लिख दू टू पाई आर, बटे वी, वी उपर चले गए, जो जो कट गए हो काटो, वी से भी कट गया, आर और और आर, आर स्केर शुल जा दिया, पाई न पाई शुल जा दिया, के बच का देखो, ए बटे टू एम, और यह हो कमारा जी आर, गायरो मेग्रेटिक रेशो, तो डियर स्टुडेंट्स, अगर एक नंबर में आते हैं, तो आपके याद होई जाएगा, और दो नंबर में आये, तो मैंने इसका पूरा प्रूव कर दिया, ठीक है, नेक्स्ट है, पोल्टिंज की लाइन है, तो अब बता ना भई, कौन किस से लीड कर रहे है, करन्ट लीड पाई वाई टू, करन्ट जो है, वो पाई बाई टू से लीड करता है, किस को, वोल्टेज को, डियर स्टुडेंट्स, इसी कंदर थोड़ा सा और अपटेट कर देता हूँ, मेग्नेटिक मोमेंट के बारे में, ये तो सम्दम आये मेग्नेटिक मोमेंट के बारे में देख लो, देखो, दो गिसम की मेगनेट होती है, एक होती है, नेचुरल मेगनेट, और एक होती है, आर्टिफीसिल, आर्टिफीसिल कौन से होती है, इसमें ऐसे करन्ट चले, और वो मेगनेट बने, उसके एरिया होगा, ये आई करन्ट तो इसमें एक इतमेटिक मैगनेट हो बनएगी जो जिसकी डार्क्सीं Canadians पर निक्षे होगी तुमको पता है सारी बात औरikum नेचरोल मैगनेट ऐखसे होत्ती बार मैगनेट ताइब धिक यह इसके पॉल स्ट्रैंठ होते है पॉल स्ट्रेंट होते हैं से लिखेंगे और बीच की दूर यह 2L अब कोई पुच्छे ना अब से मैगनेटिक मोमेंट के दो फार्म ले हैं मेगनेटिक मोवमेंट को बड़े बड़ेया M से लिखेंगे M12L के वरावार होता है । इसकी डायरेक्षन खाना ? इसकी डायरेक्शन होगी साउथ2 involved, ठीक है याद हो जाएगा और इसim तरही मेगनेटिक लाइन्स होती है वो इसके अंदर चलती है अंदर से, अंदर तो चलती है, south to north, और बाहर हो जाती है, north to south, पूर एक closed loop बनाती है, इसकी direction है, ऐसे ही हो, outside the magnetic lines कैसे चलती है, north to south, और inside, south to north, ठीक है, यह तो होगा एक बाग, तो इसका magnetic moment का formula होगा, इसकी unit के होगी, इसकी unit होती है, ampere meter, और length की क्या होती है, meter, तो इसका तरहता है, ampere meter square, इलियर है, next आजाओ, दूसरी वाड़ी, जो artificial magnet हमारी, जिसकी खोज, और श्टिट ने गरी थी, 1820 का अंदर, कि किसी वायर में से current जा रहा हो, तो महां magnet बनती है, जब तक रहती है, जब तक हो current चलता रहे, तो वहां पे magnetic moment कैसे बनेगा, योगि magnet तो यहा देखो, M is equal to I into A, बस यह याद रखो, I into A, current into area, अब बताओ current के युँट क्या होगी, ampere, area की क्या बोल ले थे, meter square, ampere meter square अगी नहीं, तो देखो, magnetic dipole moment जो है वो, इसके युट, ampere meter square है, natural के हिसाब से, artificial के हिसाब से बुत नहीं, तो समझ मागया होगा, इसलिए अबने वो जो परशन था, इसके अंदर, जो gyro-magnetic ratio था, उसमें यह वाड़ा सीन ही है, 500 परशन है, magnetic field inside, long solenoid, long solenoid, having n turns per unit length, carrying current है, is, तो dear students, ही application है, MPS circuit लागी, और इसमें एक solenoid होता है, ऐसे ही हो, देखो, pen का सा सिप्रिंग सा, इसमें आई current entry होती है, आई current बाहर चला जाता है, अगर बड़ा N लिख रखे हो, बड़ा N का मतला हो, टोटल number of turns, टोटल number of turns, जैसे इचले किन लो, एक, दो, तीन, चार, पा तो एक सेंटिमेटर में कितने इस से आए, एक सेंटिमेटर में कितने इस से, कितने चले आए, दो, तो छोटे N का रोल कोण करेगा, दो, तो N is the number of turns per unit length, ठीक है, तो इसका उतर बता हो, इसका उतर होगा, याद कर लियो, B is equal to mu naught ni, इस पर टिक का निशान लगा दो, सबज और या पर अगर यह ऐसे चला होता है, ऐसे देख एक रिंग होती, और रिंग का अंदर अगर यह ऐसे लपेट रखा होता है, तो भी यह उतर आता है, B is equal to mu naught ni, अब इसको solide रही बोलते है, इसको बोलते है, तोराइड, क्या बोलते है, तोराइड, ठीक है, उसके बाद है एसे area of cross section of a metal is doubled, keeping its length same, then its resistance, तो नए resistance क्या होगा, metal wire is doubled, the area of cross section metal wire is doubled तो दखेवेछ, याद रखा हो, R is equal to rho L by A, dear students वो गाता है, इसका area doubled कर दिया, किपिंग इट्स लेंथ सेम तो जित हो गया हमारा पुराना बड़ा नया रजिस्टेंज के आजड़ेश के लो तार वह या रजिस्टिविटीविटी वह रहेगी देखो कई पर सिन आता है कि एक तार को मोड़के तोड़के ऐसा गर दिया उसकी नई रजिस्टिविटी में बड़के तो रजिस्टिविटी वह रहेगी कब तक है जब तक उस तार की जात्ति सेम है यानी कि वो चंदी का है लो एक का है जो भी है और लैंथ को उसने रख ए सेम तो हम लैंथ को मपी नी छेडेगे और एरिया को उसने कर दिए डबल तो तो अब देखो कितना हो गया देखो यह हो गया हमारा एक बटे दो रो एल बटे ए और यह सारा प्रोग्रम किसके बराबर है आर डेस इकोल टू एक बटे दो आर हनी कि जो पहले वड़ा रजिस्टेंस था उसका कितना हो गया अध्दा हो गया ठीक है अध्दाबय निशान लगा दो और इसका ओप्षन जो है वो अभी देखते हैं यह देखो पांचवे का पांचवे का ड़ी है हाफड हल वी इ डी हाल बट हो गया हाफड है तो छटा पर्सन है देखो एक बरिश में प्रेजिस्टेंस इन सीरीज कंदर के जोड़ जाते हैं बताओ इन पेश एक उत्र साहिए बताओ बताओ शावास शीरीज गंदर श्यदगुना उत्योंगी इन सीरीज के उत्र हो गाया बी ठीक है शीरीज कंदर डारेक्ट जोड़ते हैं ठीक है यह रेजिस्टेंस की बात हो रही है डारेक्ट जोड़ते है आरेस – अंच आकला बताओ चार्ज और न्यूट्रों इज या तो ऑफट्रों का प्लक्ष वड़ा यह कि इसको इलेक्ट्रो is, energy density of an electric field is, यह होती है, एक बटे दो, epsilon 0 e square, इसको कम करेंगे, और dimensions of capacitance, ascent of resistivity, यह देखो सामने, अब देखो सामने बोड में, तो series combination में क्या कर दू, बताओ, series combination में आओ गोगे, सार, series combination, resistance के अंदर, ऐसे होती है, direct, rac is equal to r1 plus r2 plus r3, और parallel में उत्ता तो, parallel में उत्ता तो, एक बटे करके करते हैं, ठीक है, और माल यह parallel में, यह होगी, r1, r2, तो एक बटे rp is equal to, एक बटे rp कैसे निकालोगे, parallel के अंदर यह बटे हो जाते हैं, ठीक, और इसको sol करने के बाद हम कर देंगे, next, charge on neutron is, charge on neutron is, 0, अनर्जी डैंस्टी ओफ एक बटे दो, epsilon not e square, यह कैसे आता देखो, अनर्जी डैंस्टी ओफ कैपेस्टोडा परसन है, जैसे डैंस्टी के होती है, डैंस्टी होती है, आते मास बटे वोल्यूम, तो यह होगी हमारी अनर्जी डटे वोल्यूम, को बोलते हैं, अनर्जी डैंस्टी, ठीक, थोड़ा समझ म pourquoi ? अनर्जी का फार्मूल क्या होगा ? अनर्जी का फॉर्मूल होता है, एक बटे दो सी किस्टर, और वोल्यूम होता है जैसे यह कैपेस्टर हमारा यह इसका area of cross section है इसकी d तो a into d इन दोनों जो जो हमने लिख है इसका अंदर एक बर c को गाइब कर दो और एक बर v को गाइब कर दो तो ppc का c का मान होता है c is equal to epsilon not a by d और v होती है इलेक्टरी फिल्ड का फार्मूले से तो v is equal to e d this implies v is equal to e d ठीक students तो इनको रखो पना उत्तर आएगा देखना यह वड़ा ही इस दो को निचे लेलू c v square बटे e d c की जगे यह मान रखेंगे epsilon not a बटे d v की जगे यह रखेंगे e square d square और निच्चे कौन कौन है a और d और d और दो भी था यह रखेंगे अब देखो के कट गवाई a से a कट गया d or d d square हो गया एक d square होगा तो k बट गया एक बटे दो epsilon not e square yellow एक नमबर पुच्छा तो वैसे याद रखो शिद्ध आई और नुगा अमने तो निकाल के दिखाओ दो नमबर मा जाए तीन नमबर मा जाएगी drive expression for the energy density of the capacitor यह शिद्ध इसी दो बात लिखनी है जब भी अब density की बात करते हैं तो मास बटे वोल्यूम तो लेकिन energy density की बात कर रहे तो students यहाब क्या लिख देंग हम energy बटे वोल्यूम समझ मागी वोल्यूम के अंदर तीन चीज आती लंबाई चवड़ाई हो चा सी के dimensions क्या होंगे तो लिखना पड़ाएगा इनम उप्सन ही दे रखे हैं अमने याद होना ची यह परसन तो अगर उप्सन होता है तो कमार भी देते अब बतानी क्या उतर होगा तो dear students बताओ पक्का याद करवाना चाहो हो या चालू काम चाहो हो अगर पक्का करवाना चा यह इसका नाम लिखना मैंने टिक फलक्स मैंने टिक फलक्स है ज लो रेजिस्टेंस और कैपिस्तेंस यह एक डाइलोग याद रह लो ठीक है पर्मनेंटी लाज करका दूंगा इसका यह बीमारी का बिढ़री नहीं बारेगी magnetic flux has low resistance and capacitance यह एक डायलोग याद रखो ठीक है और magnetic flux को हम लिखेंगे magnetic flux को लिखेंगे 5B से है तो डायलोग का है L का मतलब वही L जो आद हमने वीडियो की स्टार्टिंग में LCR पड़ रहे थे यह हो गया हमारा R and B वैसे है और यह होगा C तो dear students यह चार फार्मूला याद होंगे यह डायलोग याद रखो magnetic flux as low resistance and capacitance यह डायलोग हमारा यह सवदेशी पतंजली से मंगवा है हमारा खुद का देशी डायलोग है यह तो अब देखो इसके लिए dimension formula कैसे याद करेंगे तो dear students बार वी किलास कंदर चार अक्सर आते हैं ओन कौन से M-L-T-E तो आपने लिखने लिखने पड़ेंगे ग्यार वी किलास कंदर तीन आते है M-L-T-E तो ML-T-E तो आप सुनो यह याद कर लो 21-22-22-22 यह चार अक्सर याद कर लो यह थोट दिन पह वो वीडियो आपने देख लियोगी और तो क्या क्या याद करना है बताओ 12-21-22-22-22-22 यह चार लेन याद नहीं ठीक है अब देखो इन में यह दोनों के बीन के पीछा माइनस रखो ठीक अब सुन लो जो भी पुछा उसी का लिख दो एक चाबी है न रफ काम होने साइड मा कर दिया अकरो जो भी आरो जैसे कैपस्टेंस का पूछ लिया तो कैपस्टेंस का लिख देखो वह चार अक्सर लिखो MLTA और इसको पर अक्सर लिख दो 12-22 ठीक है यह माइनस इन का अक्सर लाग रहे हैं हो गया आर का पूछ था तो आर का पूछ था तो इससे यह लिख देते कोई से कोड़ में कोई से परसन आओ एल का पूछ था यह रहा 12-22 ठीक एक तो चाबी नंबर बन थी उसका बाद चाबी नंबर तू ले लो और यह और बच्चों को बता होता कि सुन के भी आराम हो थड़ा है चाबी नंबर टू है बैन टैन इककिस है बैन टैन इककिस यह तूरह याद होगा बी से कोण सी फिजिकल क्वांटिटी को लिखते है मैगनेटिक फिल्ड को तो बी का हो गया एम एल टी ए इसको पर दस इककिस कर दो पाच फर्मुला क्या कि और इनको ना दो दो तीन तीन बर लिख कर देखोगे ना जब दिमाग में एक दम इनका स्टेंसिल कटेगा नो को ना एक बड़ी पढ़ लिया फिर खतम होगे साइंस के बाड़क के साथ के समझे है कि उसके समझ में तो सारी बात आ जाएगी आसर बता रहे है बोड़ा आसान लग रहे है लेकिन जब खुद लिख कर देऊगा उससे में बोल जाएगा और वो कभ याद होगी जब इनको हम तीन तीन चार चार बर लिख कर देखेंगे इनके स्टेंसिल दिमाग में कट जाएगी ना फिर तो कभी भी कुछ भी पूछ लो तीसरी चाबी नमबर त इसके लिए देखो 12 आलिया था और अब लिखना है हमने इलेक्ट्रिक फलक्स किसको लिखते हैं 5E को V का मतलब पोटेंचिल डिफ्रेंस पिडी इसको पोटेंचिल डिफ्रेंस बोल्टेज भी इलेक्ट्रिक फिल्ट को होगे E ठीक इसके लिए एडिया स्टुडेंट्स 11,12,13 ये याद रखो 11,12,13 ठीक है और सब के पिछे 31 नगा दो माइनस 31 माइनस 31 इब कोई भी पूछले कोई पूछले कोई पूछले इलेक्ट्रिक फलक्स का बताओ दो बही एक मिन्टेट जा MLTA उपर HR अक्सर फिट कर दो पोटेंशल डिफ्रेंस का बताओ वही काम इसी तरह इलेक्ट्रिक फिल्ट का 13,31 ठीक है तो ये याद रखो इनको चाबी को बार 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 लिखो और थम देखो इसका अंदर ये पिछे वाले अक्सर सेम है आग्ये वाले तीन बतल के 11,12,13 इनका अंदर देखो इनका अंदर ये 12 से स्टार्टिंग हुई है 12,21 ठीक है ऐसे इनको दो तीन पर लिख लिख कर देखो समसे अच्छा था मेग्रेटिक फिल्ड बार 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 लिख कर देखो तो ये तीन बच्छे दिए स्टुडेंट्स ये और देखो दस वो परसन है नो तक तो समझ मागे थे वो चब लिख ये अच्छे एंट ओफ रेजिस्टिविटी रेजिस्टिविटी भी रेजिस्टेंसी होती है पर यूनिट वोल्यूम और जैसे माल लो कोई सड़क जा रही है सड़क पर ब्रेकर का काम क्या होता है जब यहां से इसके ऊपर कोई गाड़ी जाएगा उसको सलो करेंगा तो इस अकेले ब्रेकर को हम पोलेंग रेजिस्टिविटी समझ मागी बाकि और ब्रेकरों से कोई लेना देना नहीं तो इसका फार्मूला होगा आर इस इक्वाल टू रो बाई यह आद कर लो हमें रो के बारे इंपड़ना है तो रो इस इक्वाल टू आर ए बटे ल ठीक युएट बता हो भई इसके क्या होगी ओम एरिया की क्या होगी मेटर सुकेर और लेंद ही क्या होगी मेटर यह कट गया कितना उतरा गया ओम मेटर हो जागा यहाद नेक्स सब्सक्राइब लेटी और यह इसको काई नाम के लिखते हैं काई और लिखे जाते हैं सीच एचाई ठीक तो पैर मेटिक की होती है स्मॉल एंड पोजिटिव और यह आपर डाय मेटिक होता है तो हम क्या लगते हैं स्मॉल एंड नेगेटिव यह होगी डाय की यह किसकी है पैरा की और फैर होगी होती है लार्ज एंड पोजिटिव यह होती है फैर होगी इसको मैं बताता हूं कि जैसे मालों एक इलास कंदरम बच्चों को पढ़ाएं वो नाइंटी पलस से उपर नंबर आएं उनकों बोलेंगे फैरो म मैंनेटिक है उनकों कुछ बच्चे फैल भी होगे उनकों बोलेंगे डाय मैंनेटिक सबस्टांस पास नहीं होती है जब को उसको मैंनेट मनाने के लिए किसी मैंनेटिक फिल्ड में लेके जाएं तो सारी के सारी लाइन उनके सिर के ऊपर से जाती है ऐसे सबस्टांस कों ब पाइनस एल डी आई बटे डी टी ठीक है यह हमने लिखना है इसमें आप्षन नहीं है तो डीर स्टुडेंट्स मैं उम्मीद करता हूं कि 2012 का जो साल के जो एक एक नंबर के परसंथे आपको समझ मागे होंगे इनके नोट्स मनाओ अच्छी तरह हैं इनको लिख लिख के को है हम बटेख पाइसों चाहिए भलत अझारी यह की